सुशांसेक राजबूत के निधन के बाद क्रिकेट जगत में भी बहुत ही ज़ादा निराशा और रोश है मरिदर सिंग दोनी से लेकर आस्ट्रियलियन क्रिकेटर शेन वाटसन ने भी इस बात पर अपना दुचताय था और यही बहार आया था कि बहुत सारे क्रिकेटर जो है नराज है अब एक और क्रिकेटर ने मांग की है उन्होंने अपने सोचल मीडिया पर एक वीडियो अपलोड किया है और कहा है कि इसकी बहुत ही ज़ादा फेयर जांच होनी चाहिए मनोश तिवारी इन्होंने जो है एक इंटरनेशनल क्रिकेटर है उन्होंने एक वीडियो अपलोड किया है अपने ट्विट्टर पर और उस वीडियो में उन्होंने काहा है कि मैं चाहता हूँ कि इसको लेका जो है फेयर जांच होनी चाहिए उन्होंने वीडियो की शुरुवात लगभग दो मिनिट का वीडियो बनाया है और उस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा है हाथ से तो बहुत होते हैं इस दुनिया में लेकिन कुछ हाथ से ऐसे होते हैं जहां मनने वाले से कोई दिश्टा भी ना हो पर तकलीफ अपनो जैसी ही होती है जिहां इस तरह का जो है उन्होंने कुछ लाइनों के साथ एक वीडियो को शेयर किया है उनका ये कहना है कि भले ही हम नहीं जानते हो लेकिन उनके मनने के बाद भी जो है जो तकलीफ हो रही है न वो ऐसी हो रही है जैसे कोई अपना चला गया वह कहते है कि मैं इस जो दो मिनट का वीडियो है उसमें उन्होंने बुला कि मैं उनके बहुत सारे इंटर्व्यूस देख रहा हूँ लगातार उनको जो है एक ख़बनाने के बाद मैंने बहुत कुछ देखा जाना उनके बारे में और आज जो है मैं क्रिकेटर के तौर पर न उसके बाद वो आगे कहते हैं कि मैं इन सारी चीजों को लेकर बहुत पड़ भी रहा हूँ तो बहुत सारे medical students हो या criminal lawyer हो उन्होंने बहुत सारी चीजों को लेकर social media पर सवाल उठाए हैं इसलिए मैं सिर्फ यह अपील करता हूँ कि इसमें जो जांच हो प्लीज वो फेर होनी चाहिए और जो है फैंस को न्याय मिलना चाहिए और वो बहुत दुखी होकर इन सभी बातों की अपील कर रहे हैं कि मैं सिर्फ और सिर्फ इतना चाहता हूँ कि इसमें जो जान्च होना वो बहुत ही ज़ादा फेर होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि न्याय न मिल सके, क्योंकि मैंने इनके बारे में बहुत कुछ जाना, बढ़ा और मुझे ऐसा लगता है कि वो बहुत ही अच्छे दिल के इंसान बहुत कुछ किया था उन्होंने और उन्होंने भी अब सुषान के निधन पर दुख जताते हुए ये कहा है कि इसकी जान जो है बहुत ही जादा फेर होनी चाहिए इससे पहले भी रूपा गांगुली हो मनोश्तिवारी हो बहुत सारे लोगों ने भी सीबिया इजाज के लि कि सीबिया इजाज होनी चाहिए